एवरीवन, आज की इस वीडियो में जो है तीन टॉपिक हैं। सबसे पहला टॉपिक है current weather condition all over Pakistan में किस तरह की है। इसके अलावा जो है डब्ल्यूडी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को मजीद अपडेट शेयर करूंगा, क्योंकि मई का महीना स्टार्ट हो गया है और डब्ल्यूडी जो है स्टिल अभी भी जो है बारिश का बाइस बन रहे हैं पाकिस्तान के, ख़ासतौर पे नॉर्दर्न एरियाज पे। इसके अलावा जो है प्री मानसून साइक्लोन के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा आप लोगों को फर्दर गाइड कर दूंगा, तो इसके ऊपर जो है थोड़ी सी ज़्यादा बात होगी आज। और तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखें और कोई भी क्वेश्चन हो तो काइंडली कमेंट्स कर दीजिएगा, और कमेंट्स करते वक्त हेजिटेट ना होकर करें, आप लोग बोल दिया करें जो भी आप लोगों के सवालात होते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं करंट डब्ल्यूडी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज जो है 3 मई है और तकरीबन जो है डब्ल्यूडी जो है, जो आप लोग ने ख़ास तौर पे न्यूज़ पे तो सुना है कि सऊदी अरेबिया में काफ़ी ज़्यादा उस डब्ल्यूडी से बारिश हुई, इवन ओमान, कतर वगैरह में। और ये डब्ल्यूडी जो है आज से जो है बारिश का बायस जो है बनेगा, वो ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल मशरकी बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और इसके अलावा जो है अपर पंजाब के इलाके जिसमें ख़ित्ता पोटोहार के इलाके आते हैं, इन इलाकों में जो है आंधी और झक्कड़ चलने के साथ गरज चमक के साथ जो है बारिश का इम्कान है। जबकि जनूबी पंजाब और बालाई सिंध में भी आज शाम और रात जो है आप लोगों को आंधी देखने को मिल सकती है। तो ये तो हो गई इस डब्ल्यूडी के पॉइंट ऑफ व्यू से। जहाँ तक इसमें रेन इंटेंसिटी की बात करूँ तो जिस तरह लास्ट डब्ल्यूडी से हो रही थी काफ़ी फ्लडिंग कंडीशन ख़ास तौर पे ये बलूचिस्तान के जनूबी इलाकों में थी, और इसके अलावा जो थी काबुल के ऊपर, दरिया काबुल के ऊपर जो था स, जो था वो फ्लडिंग कंडीशन हो गई थी। तो ये जो है डब्ल्यूडी जो है काफ़ी अब जो है वीक हो चुका है और रेन एक्टिविटी होगी, लेकिन कोई शदीद बारिश के चांसेस नहीं होंगे। तो ये डब्ल्यूडी जो है जैसे मैंने कहा 3 से मैक्सिमम 5 तक जो है असरअंदाज होगा, फिर जो है ये डब्ल्यूडी आगे की तरफ फॉरवर्ड हो जाएगा। लेकिन सिंध में जो है आप लोगों को आज जो है क्लाउड्स, कल भी आप लोगों ने देखा कराची में क्लाउड्स थे और क्लाउड्स जो है क्लाउडी weather तो रहेगा, लेकिन टेम्परेचर जो है अब मज़ीद जो है आने वाले दिनों में आप लोगों को बढ़ते हुए ही मिलेंगे। इसमें जो वेरिएशन रहती है 3 दिन 4 दिन के बाद जो होंगे कम हो जाएंगे, मैक्सिमम लेके 35 से 36 ही रहेंगे कराची के टेम्परेचर। तो फर्दर डब्ल्यूडी के बारे में आप लोगों को गाइड करूं कि कराची में जो है ये डीडब्ल्यू का मतलब है ड्राई weather हुआ हुआ है इन इलाकों में, और डब्ल्यूडी जो है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है। तो बैक टू बैक डब्ल्यूडी जो आएंगे, पहला डब्ल्यूडी जिस तरह मैंने कहा ये 3 से 5 तक एक्सपेक्टेड है। इसके अलावा जो है एक डब्ल्यूडी जो आएगा वो ख़ास तौर पे 2 से 8, सॉरी सेकंड डब्ल्यूडी जो आएगा 8 से 10 मई तक, और फिर तीसरा डब्ल्यूडी जो आएगा 12 से 16 तक। तो ये डब्ल्यूडी जो है ऑफ एंड ऑन पाकिस्तान में आएंगे और 16 के बाद से जो होगा ये डब्ल्यूडी की इंटेंसिटी और इनकी फ्रीक्वेंसी तो होती लेकिन इंटेंसिटी वीक हो जाएगी, लेकिन जो इनका जो लोकेशन होगी जो कि अभी पाकिस्तान को मुतासर कर रहे हैं, तो ये जो है अपर एरियाज की तरफ यानी कि हायर लैटिट्यूड की तरफ शिफ्ट कर जाएंगे, जिसकी बाइस जो है फिर आप लोगों को I T C Z भी जो है ऊपर आते हुए दिखेगी। तो I T C Z क्या है इसके बारे में भी आप लोगों को गाइड कर देता हूँ। तो अब बात करते हैं, जैसे ही डब्ल्यू डी अपर एरियाज की तरफ फॉरवर्ड होंगे तो वैसे ही जो है अरेबियन सी के के अंदर जो है सी सरफेस टेम्परेचर मैं आप लोगों को गाइड कर चुका हूँ कि वो बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी के जो है बड़े में, यानी कि मैक्सिमम 27 डिग्री से ज़्यादा, और 27 डिग्री से अगर ज़्यादा है तो ये आइडियल होता है साइक्लोनिक स्टॉर्म के लिए, यानी कि साइक्लोजेनेसिस होने के इम्कानात जो है काफ़ी हद तक जो है रोशन है। तो कुछ साइक्लोन थे जो कि अरेबियन सी में आए, उनकी लिस्ट मैंने आप लोगों के लिए जो है इसमें शो की है। तो अरेबियन सी में जो है प्री मानसून सीजन और पोस्ट मानसून सीजन के ऊपर साइक्लोन आए हैं। तो ये कुछ मुझे मेजर साइक्लोन मिले थे, नेट से ही मिले हैं। और इसमें अगर आप लोग देख सकते हैं तो साइक्लोन गोनू, करार, चिपला, पैत, ताउती साइक्लोन को मैंने इसलिए हाईलाइट किया क्योंकि इसने काफ़ी ज़्यादा डायनामिक्स को चेंज किया है अरेबियन सी की, क्योंकि अरेबियन सी में जो है बे ऑफ बंगाल से अगर मुकाबला करें तो साइक्लोन जो है वो एक तो कम बनते हैं और पावरफुल स्टॉर्म जो होते हैं बे ऑफ बंगाल में काफ़ी ज़्यादा होते हैं। लेकिन जो ताउती साइक्लोन था इसने काफ़ी ज़्यादा डायनामिक्स जो है अरेबियन सी की चेंज कर दी, जिसके बाद जो है हमें ख़ासतौर पे बिपरजॉय साइक्लोन भी देखने को मिला। और लेकिन साइक्लोन केटी 1999 में आया था, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट साइक्लोन था और इसने पाकिस्तान को अफेक्ट किया था। तो ये साइक्लोन की तो एक हिस्ट्री है, खाली अरेबियन सी में नहीं बे ऑफ बंगाल में भी। तो इस पे मज़ीद किसी दिन आप लोगों से फर्दर बात करूंगा। तो प्री मानसून साइक्लोन जो होते हैं उनकी क्या लोकेशन होती है, क्या डायरेक्शन होती है, वो किस तरह मूव करते हैं और कौन सी चीज़ें जो होती हैं उनके लिए ख़ास तौर पे अहम होती हैं, कौन से फैक्टर्स होते हैं। तो देखें, कोई भी ट्रॉपिकल अगर साइक्लोन ओरिजिनेट होता है वो ख़ास तौर पे ट्रॉपिकल एरियाज पे होता है। ट्रॉपिकल एरियाज जिसमें हमारा पाकिस्तान, इंडिया वगैरह है। और साइक्लोन जो बनते हैं ना वो फिर लेट समर में बनते हैं, यानी कि प्री मानसून सीजन में बनते हैं या फिर पोस्ट मानसून सीजन में। आप लोगों को बताया लेट समर से मुराद ये है कि गर्मियाँ स्टार्ट होती हैं, फिर गर्मियाँ जब पीक पर हो जाती है ना, जिस तरह भी आप लोगों को टेम्परेचर देखने को मिल रहे हैं इंडिया में जो है हीट हीट वेव की कंडीशन है, हीट स्ट्रोक से लोग वहाँ पे जाने जा रही हैं। कराची में जो है ऑलमोस्ट 40 डिग्री क्रॉस कर गया है। तो कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि साइक्लोन बनाने में हेल्प करते हैं साइक्लोन को। तो ये आप लोगों को मैं इस पे मैप के ऊपर भी समझा दूंगा। तो कोरियोलिस फोर्स होती है वो अफेक्ट करती है, हेल्प करती है। इसमें फाइव टू ट्वेंटी डिग्री के लैटिट्यूड होते हैं, यानी कि ये नॉर्दर्न और साउदर्न की तरफ। तो ऐसा नहीं है कि अगर आप लोगों को यहाँ पे कोरियोलिस फोर्स की वजह से जो है साइक्लोन की मूवमेंट अगर 5 से 20 डिग्री तक मूव करते मिले तो कुछ एरियाज के ऊपर जो है कुछ जगहों पर 30 डिग्री का भी लिखा होता है, तो वो भी सही होता है। इसके अलावा जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है सी सरफेस टेम्परेचर, जिसका मैंने आप लोगों को कहा कि समुद्री तूफान के लिए सी सरफेस टेम्परेचर जो होते हैं वो खास तौर पे अहम होते हैं, 27 डिग्री। और इसमें एक चीज़ होती है लेटेंट हीट। लेटेंट हीट क्या होती है बेसिकली, जो समंदर है ना इसकी जो डेप्थ यानी कि 50 मिलीमीटर डेप्थ तक जो है ना अगर सी सरफेस टेम्परेचर 27 डिग्री मेंटेन किया है और ज़्यादा है तो फिर जो है साइक्लोन के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। और इस वक्त जो है बे ऑफ बंगाल में अरेबियन सी से ज़्यादा है, और यानी कि 32 है, और अरेबियन सी में जो है 31 डिग्री के करीब है। इसके अलावा जो है ह्यूमिडिटी का बहुत रोल होता है, साइक्लोन की फॉर्मेशन में हेल्प आउट करती है, और एटमॉस्फेयर के अंदर कितना मॉइस्चर है, क्योंकि अभी जो थी आप लोग ने देखा कि आप लोगों को ड्राई विंड मिल रही थी, वो ड्राई विंड जो थी डब्ल्यू डी की वजह से मिल रही थी। उसमें आप लोगों को हो ये रहा था कि अगर आप लोग शावर लेके निकल लेते तो थोड़ा ठंडा ठंडा लगता था और स्किन जो थी काफ़ी ड्राई थी। लेकिन अब जो है आप लोगों को ये ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो होता है सबसे एक और चीज़ इंपॉर्टेंट होती है लो लो वर्टिकल विंड शेयर। ये मतलब होता है कि अभी जो है ना पावरफुल जो जेट स्ट्रीम थी ना जो कि डब्ल्यू डी का बाइस बन रही थी, तो ये आने वाले दिनों में जो होता है ये काफ़ी हद तक, जैसे मैंने आप लोगों को कहा ना कि जेट अपर एरियाज की तरफ चली जाएंगी, तो फिर जो होगा I T C Z, I T C Z यानी कि लो प्रेशर ही होता है बेसिकली ना। तो ये अगर आप लोग देख रहे हैं ये वाला एरिया जो मैं मार्क कर रहा हूँ रेड से, ये I T C S की बेसिकली आप लोगों को समझाने के लिए, ये अभी लोकेशन नहीं है लेकिन बस बताने के लिए, ये लो प्रेशर होता है, इसमें बादल होते हैं, और ये जो है ना ये इक्वेटर के साथ जो होती है ना मूव करती है। जैसे ही सूरज जो है अपर एरियाज की तरफ आता है, जिस तरह अभी आप लोग ने देखा दिन बड़े हो गए पाकिस्तान के अंदर, और तो ये जो है I T C Z जो होती है ना ये वाले बादल दल के साथ जो है ना ये बादल जो है ये मूव करते हैं, और ये मूव जो करते हैं मैक्सिमम 25 डिग्री और जो है ये नॉर्दर्न की तरफ करते हैं, यानी कि नॉर्थ की तरफ जो है ये I T C Z बाज़ वक्त पाकिस्तान से कराची से भी लगती हुई जो है अपर एरियाज की तरफ मूव कर जाती है, लेकिन साउथ के ऊपर जो होती है ये I T C Z जो होती है 20 डिग्री तक रहती है, इससे ज़्यादा नहीं जाती, क्योंकि लैंड मास जो है ना ये अपर एरियाज में ज़्यादा है। जबकि अगर नॉर्थ की तरफ देखें, साउथ की तरफ देखें ना, ये जनूब की तरफ, तो यहाँ पे लैंड मास इतना ज़्यादा नहीं है। एक तो एक ये रीज़न भी है इसका I T C Z move करने का, इसलिए जो होता है हमें एडवांटेज हो जाता है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जो कि ख़ास तौर पे हेल्प करती हैं समुद्री तूफान के बनने में। तो इसके अलावा जो है आप लोगों के साथ मैंने एक शेयर किया था पोस्ट, जिसमें मैंने आप लोगों को कहा था कि बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी में जो प्री मानसून साइक्लोन के चांसेस हैं, ख़ास तौर पे बीस मई से लेके दस जून तक। तो अभी तक जो सी सरफेस टेम्परेचर है जिसके मैंने आप लोगों को कहा कि चांसेस हैं, तो ख़ास तौर पे जैसे ही ये डब्ल्यू डी अपर की तरफ जाएंगे तो बे ऑफ बंगाल में और अरेबियन सी में, अरेबियन सी में जो मुझे एक्सपेक्टेड लग रहा है वो बीस मई से दस जून तक कोई ना कोई साइक्लोनिक स्टॉर्म जो है फॉर्मेशन हो। और जो बे ऑफ बंगाल में है जिसके अभी तक के मॉडल जो शो कर रहे हैं जीएफएस वगैरह के, वो इंडिकेट कर रहे हैं कि कोई साइक्लोनिक स्टॉर्म की फॉर्मेशन या कोई भी जो है साइक्लोन फॉर्म हो सकता है ख़ास तौर पे बे ऑफ बंगाल में। तो इसकी जो ड्यूरेशन या डेट होगी वो ख़ास तौर पे सोलह से इक्कीस मई तक जो है फॉर्मेशन में भी आप लोगों को स्टार्ट देखने को मिल जाए, क्योंकि ये जो प्री मानसून सीजन का साइक्लोनिक होते हैं ना, तो ये तकरीबन इतनी डेट तक मुतवक्के होते हैं बनना इनका। तो जो एक्सपेक्टेशंस हैं ख़ासतौर पे सिस्टम के फॉर्मेशन की, तो प्री मानसून साइक्लोन जो है तकरीबन दो के करीब जो है एक्सपेक्टेड है कि बे ऑफ बंगाल में और एक आध सिस्टम जो है अरेबियन सी में बन जाए। लेकिन अरेबियन सी में जो बनने वाला साइक्लोन है जो कि लॉन्ग रेंज मॉडल जो शो कर रहे हैं वो इंटेंसिटी भी काफ़ी ज़्यादा शो कर रहे हैं। जहाँ तक ट्रैक की बात है वो मैं आप लोगों से पहले भी शेयर कर चुका हूँ कि ट्रैक जो है ख़ास तौर पे वैसे तो ये गुजरात की तरफ भी गए, इवन इंडिया में जो है मुंबई की अगर बात करूँ तो अलीबाग की तरफ एक आध गया था साइक्लोन। इसके अलावा ओमान और यमन और सौराष्ट्र कच्छ रीजन की तरफ भी आते हैं। तो अगर आप लोग कंपैरिजन करें बे ऑफ बंगाल से और अरेबियन सी में, जो बे ऑफ बंगाल में साइक्लोन है वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर होते हैं। कुछ साइक्लोन थे जिसमें अम्फन था, यास था, तितली था, काफ़ी सीरियर सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म थे, क्योंकि बे ऑफ बंगाल का जो सी सरफेस टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी है उसका कंपैरिजन अगर अरेबियन सी से करूँ तो वो ज़्यादा है। इसके अलावा जो है बलूचिस्तान ये बे ऑफ बंगाल में जो है ना रेनफॉल काफ़ी ज़्यादा है, वहाँ की एवरेज जो बारिश की है बहुत ज़्यादा है अरेबियन सी से। और जहाँ तक उसको हेल्प आउट होती है, जो तूफ़ानी हवाएं होती है ना वो हेल्प आउट कर रही होती हैं, साइक्लोनिक विंड्स जिसको बोला जाता है, तो वो बे ऑफ बंगाल में उनको सपोर्ट होती है। इसके अलावा जो है लैंड मासेस का भी जो है लैंड मास कम होने की वजह से जो है वहाँ पे जो है साइक्लोनिक स्टॉर्म जो है ज़्यादा बनते हैं और इंटेंसिटी भी उनकी ज़्यादा होती है। तो ये थी थोड़ी सी साइक्लोन के बारे में थोड़ी सी डिटेल। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो आप लोग पूछ लीजिएगा। बाकी ये कि अब जो है मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था कि हाँ नज़र जो होगी अब प्री मानसून सीजन में पहले अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल के सी सरफेस के ऊपर होगी कि यहाँ पे किस तरह की मूवमेंट है। सेकंड के आईटीसीजेड की मूवमेंट कौन किस लोकेशन पे आईटीसीजेड मूव हो रहा है। और तीसरा होगा कि मानसून की एक्टिविटी, जिस तरह मैंने आप लोगों को कहा कि बीस मई से स्टार्ट हो जाती है खासतौर पर अंडमान निकोबार आइलैंड के ऊपर, तो उसको फिर नज़र रखेंगे। बाकी जो है पाकिस्तान में जो प्री मानसून की एक्टिविटीज़ हैं उनके ऊपर भी नज़र रखेंगे कहाँ कहाँ एक्सपेक्टेशंस हैं, क्योंकि सिंध और खुसूसन कराची के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि कराची के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप लोगों को गाइड करूं तो प्री मानसून सीजन की एक्टिविटीज़ ज़्यादातर जो होती है नॉर्थ के एरियाज में होती है, टूल प्लाजा में होती है। और उसका मैं आप लोगों को हमेशा यही बोला है कि वहाँ पे जो कोई कीतर से रिलेटेड पहाड़ी सिलसिले हैं वो बड़ा हेल्प आउट करते हैं, ख़ास तौर पे बहरिया टाउन के ऊपर बारिश को। तो ये थी आज की वीडियो, बाकी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।